मॉर्निंग स्टूडेंट्स आप सब हिंदी की बुक निकालेंगे। सेकंड चैप्टर श्रम का महत्व। श्रम का महत्व, श्रम क्या होता है? मेहनत। अथक, माध्यम, प्रतीक, श्रम और साम्राज्य, ये हार्ड वर्ड्स हैं इसके, है ना? दिन भर वह, दिन भर में वह मीलों चलती, अथक कार्य से कभी ना हटती। दिन भर में वह मीलों चलती, अथक कार्य से कभी ना हट, हटती। तो दिन भर में वो मीलों चलती है और लगातार बिना थके वो सारा दिन काम करती रहती है। इन पंक्तियों के माध्यम से कविवर सुमित्रानंदन पंत ने चींटी को तो श्रम का प्रतीक ही बना दिया है। यानी कि इन पंक्तियों से सुमित्रानंदन पंत ने चींटी जो है बहुत मेहनत करती है, दिन भर दिन भर वो चलती ही रहती है, दिन भर वो काम ही करती रहती है। आपने देखा होगा ना कभी? यस। श्रम संसार में सफलता प्राप्त करने का महत्वपूर्ण साधन है। यानी कि मेहनत ही संसार में सफलता प्राप्त करने का एक मुख्य साधन है। संसार कर्म क्षेत्र है, अतः कर्म करना ही हम सबका धर्म है। यानी कि संसार जो है इसमें ये कर्म क्षेत्र है, यानी कि इसमें काम करना ही पड़ता है, अतः इस प्रकार कर्म करना ही हम सबका धर्म है। <clears throat> श्रम ही जीवन को गति प्रदान करता है, श्रम से ही जीवन चलता है। यदि हम श्रम से दूर भागेंगे, अगर हम मेहनत करने से दूर भागेंगे तो हमारी जीवन की गति ही रुक जाएगी। परिश्रमी व्यक्ति ही जीवन में बड़ा आदमी बन सकता है, मेहनत करने वाला ही इंसान बड़ा आदमी बन सकता है। मनुष्य को भाग्य का सहारा छोड़कर पुरुषार्थ का सहारा लेना चाहिए। यानी कि इंसान को भाग्य का सहारा छोड़कर मेहनत करने, लगन से मेहनत करने में मन लगाना चाहिए। ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि भगवान जब देगा तो देगा ना, इसलिए जब हम मेहनत करेंगे तो ईश्वर भी देगा, सब कुछ देगा। पशु पक्षी जीव जंतु सभी लगातार श्रम में लगे रहते हैं। <clears throat> आपने देखा है ना, पशु पक्षी भी अपने अपने काम में दिन भर लगे रहते हैं, है ना, मेहनत करते रहते हैं। कर्म से मनुष्य को जीवन में कभी छुटकारा मिलने वाला नहीं है। यानी कि काम से काम कभी भी ख़त्म नहीं होता ना, एक काम ख़त्म होने के बाद दूसरा काम स्टार्ट हो जाता है। तो काम से इंसान को इस ज़िंदगी में कभी भी कभी भी छुटकारा मिलने वाला नहीं है।
जब कर्म करना ही है तो उस पर पूर्ण अधिकार क्यों ना किया जाए ना? सामान्य व्यक्तियों ने अपने श्रम से बड़े बड़े साम्राज्य खड़े कर दिए, यानी कि साधारण से इंसानों ने अपनी मेहनत से बड़े बड़े साम्राज्य खड़े कर दिए हैं। हैदर अली, टीपू सुल्तान, शेर शाह, शिवाजी, अकबर, नेपोलियन आरंभ में सभी सामान्य व्यक्ति ही थे। ये सब आपने जो नाम पढ़े, हैदर अली, टीपू सुल्तान, शिवाजी, शेर शाह, अकबर, नेपोलियन, ये पहले साधारण इंसान थे ना, जिन्होंने अपने श्रम से, अपनी मेहनत से इतिहास में अपना नाम अमर कर लिया है। अब आज जाने जाते हैं ना, तो ये सब ये सब परिश्रम करने से पहले जो इन्होंने इतनी पहचान बनाई है, इससे पहले ये हमारी तरह ही सामान्य लोग थे। जो लोग श्रम नहीं करते, आल, आलसी पड़े रहते हैं, उनका तो भोजन भी नहीं पचता। यानी कि अगर हम मेहनत करते हैं तो हमारा भोजन भी तभी पचता है मेहनत करने से। उनके शरीर को अनेक बीमारियाँ घेरे रहती हैं, इसलिए शारीरिक श्रम आवश्यक है। शारीरिक श्रम करने वाले लोग दीर्घजीवी यानी कि लंबी आयु वाले होते हैं। उनके जो इंसान मेहनत ही नहीं करते, सारा दिन आलसी पड़े रहते हैं, उनको बहुत सारी बीमारियाँ हो जाती हैं। इसलिए शारीरिक श्रम आवश्यक है, ज़रूरी है। और शारीरिक श्रम करने वाले यानी कि जो शरीर से मेहनत करने वाले लोग हैं, वो लंबी उम्र वाले होते हैं, लंबी उम्र जीते हैं। जिस देश की जनता परिश्रम करने वाली होती है, वही देश उन्नति करता है। यहाँ तक कि जिस देश की जनता भी मेहनत करने वाली मेहनती होती है, वो देश उन्नति करता है। हमारे देश के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित नेहरू ने इसलिए नारा दिया, आराम हराम है। किसने नारा दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। हमारे देश के जो पहले प्रधानमंत्री थे, उन्होंने क्या नारा दिया था? आराम हराम है। यदि हमें अपने देश से गरीबी को हटाना है तो हमें श्रम करना होगा। श्रम ही जीवन का सच्चा सुख है। अगर हमें अपने देश से गरीबी को दूर करना है तो हमें मेहनत करनी होगी, क्योंकि मेहनत ही जीवन का सच्चा सुख है। फिर इसके बाद आते हैं इसके शब्दार्थ। सबसे पहले अथक, यानी कि लगातार या बिना थके काम कर, करते रहना। अथक, लगातार या बिना थके काम करते रहना। माध्यम द्वारा, प्रतीक, संकेत, कर्म, काम या कार्य, श्रम, मेहनत, गति, चाल, प्रदान, देना, परिश्रमी, मेहनती, मनुष्य, आदमी, पुरुषार्थ, शक्ति या पराक्रम, पूर्ण, पूरा, साम्राज्य, बड़ा राज्य, दीर्घजीवी, लंबे समय तक जीने वाला, दीर्घजीवी, लंबे समय तक जीने वाला, उन्नति, प्रगति या विकास। तो बच्चों, आप भी ये चैप्टर घर पे रीड करना है आपको, और उसके बाद नोटबुक में आपको सुंदर साफ हैंडराइटिंग में इसके शब्दार्थ लिखने हैं। आगे हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे।